नमस्कार न्यूस बाइसकोप में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ मनीश को अवर्मा राची बीजेपी परदेश कार्याले में विदायक दल की बैठक हुई जिसमें बीजेपी के परदेश अध्यक्ष बाबुलाल मरांडी नेता परतिपक्ष अमर बावरी और संगठन महामंत्री करमवीर शामिल हुए इस बैठक में जहारखण में होने वाले दो सीटों पर राजसभा चुनाओ को लेकर चर्चा हुए बैठा के बाद मीडिया से बाच्चीत करते हुए अमर बावरी ने कहा कि कल 11 बजे विदान सभा में राजसभा उमिद्वार के तौर पर भाजपा की तरफ से डॉक्टर परदी पर महा नॉमिनेशन करेंगे इसमें NDA गडबंधन के सभी घटक दल के नेता शामिल लेंगे साथ ही जो NDA के विचारधारा को मानने वाले लोग है वह तमाम लोग इसमें शामिल होंगे मरबावरी ने कहा कि एक सीट पर जितने की ताकत हम लोगों के पास है और एक सीट जीतने की ताकत सत्ता पक्ष के पास भी है ऐसे में कोई तीसरा उमिद्वार ना हो इसका ध्यान मुखे मंत्री को रखना चाहिए और जिसके चलते जहारकण हमेशा से बदनाम रहा है हास्ट रेडिंग की संभावनाए जो बनती है वहां ना हो इसका ख्याल रखा जाना चाहिए तोने के लिए प्रत्यासी के रूप आज बिदारी दल की बैठक हुई थी और बैठक में हम लोगों ने उनको प्रत्यासी के रूप में समती प्रदान करते हुए जाएंगे और उनका नुमनिशन कराएंगे जारगन बंदाम रहा है हमेशा से होस्ट टेडिंग के कारण से इसलिए शत्ता पच्च के मनने मुख्यमंत्री से याग रहा होगा कि किसी भी परगार गया साइब गंजमेपूर मुख्यमंत्री हमन सोरेन की पतनी कलपना सोरेन मंत्री हफीजुल हसन के साथ बरहेट विदान सभा के सुंदर पहाड़ी डब्रू हाट फुट बाल मयदान हवाई मार्ग से पहुँची इसके बाद उन्हों ने बरहेट विदान सभा के अनोगाश्या मयदान में सभा को संभूधित किया पॉल मैदान में भी पहुचकर सभा को संबोदित किया इदर मंत्री हफीजूल हसन ने भी इस दोरान साहिव गंजिले के योजनाओं का शिलन्यास एवं उद्गाटन किया कि इसके बारे में अंग्रेजों के नीचे तप रहे हैं जल रहे हैं तकलीफ में हैं उसके बारे में भी सोचने के लिए सोचा नहीं था इस छारखंड की भूमी का भूलार उस समय अपने आखों में सपना देख चुबा था और अपनी आवाज हूल की आवाज अग्रेजों के खिलाफ करी कर दीती ये वीर भूमी उस उबाते हुए आख और उस आजादी के लिए तरपते हुई आथमा के लिए है जिसने अपने मिटने के लिए अपना देवे अपना शरीर जलने के लिए तकलीफ झेलने के लिए शरीर में कोडे गोली खाने के लिए भी मैंनी सोचा उस वक्त भारत में जाखन में वो आख चिंदारी जल चुकी थी आहुमारे भूल के कॉंग्रेस से जामतरा विधायक अपनी ही सरकार से नराज हो गए हैं उन्होंने सोचल मीडिया पर पोस्ट करते वे लिखा कि मुख्यमंत्री जी मैं आपका सम्मान करता हूँ लेकिन जिस प्रकार बिर्बिंदिया पुल के शिलन्यास कारेकरम के सभी अख़बारों में दि जारखंड लोग सेवायोग की तरफ से जारखंड ने आएक के सेवानगरत सिविल जज जूनिया डिवीजन प्रारंविक प्रतियोगता परिक्षा संपन कराएगी इसके लिए राजधानी राची में भी परिक्षा केंद्र बनाए गये थे इन परिक्षा केंद्रों पर कदाचार मुक्त वातावरण में परिक्षा कायोजन कराने का दावा प्रशासन की तरफ से किया गया परिक्षा को देखते वे वरिये पुलिस अधिक्षक राची द्वारा पुलिस वल ओवम पुलिस पदाधिकारी के साथ दंडनाधिकारी की भी प्रतिन्युक्ति की गई थी जो एक्जाम हो रही आप यहां पर देख सकते हैं कि जारखंड पब्लिक सर्विस कमिशन सिभील जज जूनियर डिविजन का पीटी एक्जामनेशन है और जेम्जे है स्कूल में भी एक्जामनेशन सेंटर को बनाया गया है यह डोंडा इलाक सेंटर पर जाके पतादिकारी निरक्षों भी कर रहे है और हमारे साथ एक्जाम दिलवाने के लिए पेरेंट्स हैं सर कितने बजे से एक्जाम है स्टार्ट हुआ अधिवासी एकता मंच के तरफ से पाकुड में महारेली निकाली गई यहारेली गोकुलपुर से प्रारम होकर मुखे सड़क होते हुए सिद्धू कानू पार्क तक पहुँची जहां जमकर नारेबाजी की रेली का निर्टित कर रहे रसका सोरेन ने कहा कि एहाँ आदिवासी समाच को जातियों में बाटने का काम किया जा रहा है हम सब आदिवासी एफ हैं मैं आदिवासी एकता के केम्रिय कमेटी के डॉक्टर सुशील मरांडी ने कहा कि पूरे बेश में ना सिर्फ आदिवासी बल्कि दूसरे समुदाय के लोगों को भी एक दूसरे से बाटने का काम किया जा रहा है। इस दोरान उन्होंने के इंदर सरकार पर भी निशाना साथ। कि अधिया पर कायम है। इसको भी आने की घुशिस की जा रही है। और कुछ दिन पाहले से चल रहा है जो हम आदिवासियों को धरम के नाम पर लड़ाने का काम कर रहा है। कुछ संत परिवार के दोरे ये चीज़ किया जा रहा है। तो हम ये अगाह कराना चाहते हैं कि हम सभी आदिवासि विविन धरम के लोग हैं। राजधानी राची के धुर्वा स्थित लाइट हाउस प्रोजेक्ट के का आउनलाइन उद्घाटन प्रधान मंत्री नरिद मुदी ने किया। इस उसर पर दस लाभुकों को सांकेतिक रूप से चावी देकर ग्रह परवेश कराया गया। लाइट हाउस प्रोजेक्ट के अंतरगत एक हजार आठ आवास तयार किया गया। लाभुकों के बीच लोट्री कर आवास आवंटन किया जा चुका है। इस मौके पर राची के सांसत हटिया विधायक नगर प्रशासक अमित कुमार समेत अन्यशा में लोगे। लाइट तीन सु स्क्वाइर फिट का फ्लैट उपलब्ध कराना ये संभौ सा लगता है। लेकिन यसस्वी परधानमंत्री नरेंद्र बोधी जी के पहल से उनके प्रयास से केंदर सरकार का साड़े 6 लाक रुप्या सहियो। एक लाक रुप्या राज सरकार का सहियो। और जितने में रेंट देते थे जो गरीब दो हजार तीन हजार। दो हजार तीन हजार अब इंस्टॉल्मेंट देकर वो गरीब अपना आसियाना ले रहे हैं। जो भाड़े के मकान में थे, सलंब एरिया में थे, आज उनके लिए ये स्वर्ग जैसा महसूस हो रहा है। और आज हम लोग आके देखें इतना सुंदर अध्भुत सा नगर निगम ने बहुत इसमें मेहनत की। प्रधान मंतिर नरेंद मोदी जी का अभार व्यक्त करना चाहता हो। और यहीं मोदी के गरंटी है। मोदी के गरंटी कि 25 क्रोड लोग जो गरीबी रेखा किस उपर आदें। और गाउं गरीब किसान चाहे उसको प्रधान मंत्री अभास हो, चाहे लाइट हाउस हो, चाहे सोचाले हो, चाहे गैस चूला सेलिंडर हो, चाहे जन्दन खाता हो, चाहे एव श्मान भारत हो, चाहे विश्व करमा योजनों ऐसी ऐसी योजनाय आजादी कि 25 साल में। ऐसी योजनाए जो धरातल कोत्री और आज जो लाइट हाउस प्रजेट एक हजार आठ ऐसे कहते हैं गरीब लोगों को सिर्फ पांच लाग रुपए में पांच लाग रुपए में इतना बढ़िया फ्लैट यह मोदी है बेरमुक के चंदरपुरा में केंद्रिय उद्योगिक सुरक्षाबा लिकाय की तरफ से CISF के 55 स्थापना दिवस के अउसर पर परेड़ वेपन ड्रील एवं अगनी शबंदस्ता द्वारा फायर डेमो प्रस्तूत किया गया जिसमें मुखे अथिती वरिष्ट प्रबंदक ए सबी कारेक्रमों के विजयताओं को प्रस्कित किया गया एवं मुख्य अथिती के द्वारा CISF बल कर्मियों एवं उनके परिजनों को शूभेक्षा दी गई दिरे दिरे बहुती बुलंद आवाज में अनुमती लिखने हुए मुख्य अदिनी मौहदै से इसको समाते है भेर्मो अनुमंडल बुकारो थर्मा लेसिर डी बीसी स्टेशन क्लब में CSR के द्वारा अंतरास्टिय महिला दिवस कायो जन किया गया कारेक्रम की शुरुवात बेर्मो के प्रमुक गिरिजा देवी जिला पार्षद शहजादी बानो स्वाती होलकर चिकिस्सक पदादिकारी संगीता रानी सहित संयूक तुरुप से दिव प्रजलित कर कारेक्रम की शुरुवात की गई कारेक्रम में आई महिलाओं ने अपने अपने संबोधन में महिला सशक्ती करन सहीत महिला उत्थान को लेकर उपस्तित महिला समू को संबोधित किया कि आगे अपने अम्नी का चाहल आगा और तो कि अधिक है जैसे मा बहे पंदी दोस्त और भी बहुत वे हमें नई पिशाद किया है हमें प्रेखी सथी है और हमारे जीवन को पेंटर बनाएं की जिए लगाना का मुर्ती है महिता है तुमार वन्लाओं को शत्री सो रुखा ब्रहाद के देज़ा है सत्री का पेचान हमारे करने पर्पुपी देदी है हर श्यत्र में हमारे मतार रने बेटिया बहुत सकते जोगर के काम बढ़ती है बेरमोन मंडल के पेटरवार प्रकंड इस्तित्र तेनुगाट पंचायत में सायक निवंदक सयोग समिती भवन का उदगाटन गिरिडी सांसत चंदर प्रकाश चौधरी एवं गोमिया विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो ने किया इस मौके पर जिरा परिशद सदस्य माला द आनेुगाट अश्ण गेशलाओं जिसका अश्डेय कौन को दिखातन ग्या आरे संदस्थे ऊंदे थिसक्षय लगों का यह वारा यह विवार्टर प्रम तरुम्हाट जान होगाट हैं यह लगों के लिए विविविवियों को गर्यों के आरिता समंदें असानिसे लोगों क काम करने में सहुलियत होगी और लोगों को इसका सिधा सिधा प्रितक्स लाब में इस दिश्टिक हम लोगों ने बिगत बाद ठेनोगान में साकारत्या भवन का शिला नास किया था जिसका आज हम लोगों को दिखाधन करें इसे